साथियों, भारत में हजारों वर्षों से समाज में शिक्षा से लेकर गरीब और असहायों की सेवा तक की जिम्मेदारी हमारी आध्यात्मिक और धार्मिक संस्थाओं ने संभाली है। मैं तो गुजरात भूकंप के समय से और उसके भी पहले से आपकी निष्ठा और हमारी बहनों की मेहनत का कार्य स्वयं साक्षी रहा हूं। आप लोग जिस प्रकार से काम करते हैं उसे बहुत निकट से देखा है। मुझे याद है कच्छ के भूकंप की उस संकट की उस घड़ी में आपने जिस सेवा भाव से काम किया वो आज भी प्रेरणा देने वाला है। ऐसे ही नशा मुक्ति के लिए आपके अभियान हो, पर्यावरण संरक्षण की दिशा में brahmakumaris के प्रयास हो, जल जन अभियान जैसे मिशन हो, एक संस्था कैसे हर क्षेत्र में एक जन आंदोलन तैयार कर सकती है, brahmakumaris ने ये करके दिखाया है। विशेष रूप से मैं जब भी आपके बीच आया हूं, मैंने देश के लिए आपसे जो अपेक्षाएं की हैं उन्हें पूरा करने में आपने कभी भी कोई कमी नहीं छोड़ी है। आपने जिस तरह देश भर के आजादी के अमृत महोत्सव से जुड़े कार्यक्रम आयोजित किए, जब आपने पूरी दुनिया में योग शिविरों का आयोजन किया, जब दीदी जानकी जी स्वच्छ भारत अभियान की ब्रांड एम्बेसडर बनी, जब सभी बहनों ने स्वच्छ भारत की कमाल संभाल ली, तो इससे कितने ही लोगों को देश के लिए काम करने की प्रेरणा मिली है। आपके ऐसे कार्यों ने brahmakumaris में मेरे विश्वास को और भी कई गुना कर दिया है। लेकिन आप जानते हैं कि जब विश्वास बढ़ता है तो अपेक्षाएं भी बढ़ती हैं और इसलिए स्वाभाविक है कि आपके प्रति मेरी भी अपेक्षाएं जरा ज्यादा बढ़ गई हैं।
आज भारत श्री अन्न, श्री अन्न यानी मिलेट्स को लेकर एक वैश्विक आंदोलन को आगे बढ़ा रहा है। आज देश में हम प्राकृतिक खेती जैसे अभियानों को आगे बढ़ा रहे हैं। हमें हमारी नदियों को स्वच्छ बनाना है, हमें भूजल का संरक्षण करना है। ये सारे विषय ऐसे हैं जो कहीं न कहीं हमारी हजारों वर्ष पुरानी संस्कृति और परंपराओं से जुड़ते हैं। इसलिए इन प्रयासों में आपका जितना ज्यादा सहयोग मिलेगा, उतनी ही देश की सेवा और अधिक व्यापक होगी। मुझे आशा है राष्ट्र निर्माण से जुड़े नए विषयों को brahmakumaris इनोवेटिव तरीके से आगे बढ़ाएगी। एक विकसित भारत के निर्माण के जरिए हम विश्व के लिए सर्वे भवन्तु सुखिनः के मंत्र को साक्षात करेंगे।